आज मैं आपको बताऊंगी fish को बेक करने का एक ऐसा आसान तरीका जिससे आपकी fish हर बार एकदम जूसी बनेगी। मैंने fish को राइस और steamed वेजिटेबल्स के साथ सर्व किया है। स्टीम वेजिटेबल्स बनाने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। मैंने पाँच सौ ग्राम सुरमई fish के फिलेट्स लिए हैं और उन्हें छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। आइए fish को मैरिनेट करते हैं। सबसे पहले इसमें हम डालेंगे दो चम्मच जैतून का तेल यानी ऑलिव ऑयल, दो बड़े नींबू का रस, बारीक कटा हुआ लहसुन एक बड़ा चम्मच, डेढ़ छोटी चम्मच ओरेगैनो, ये एक इटालियन स्पाइस है, आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, दो बड़े चम्मच कजून स्पाइस, एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, नमक, ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे। अब इसे हल्के हाथ से मिला लेंगे। केजुन स्पाइस आराम से मार्केट में मिल जाता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी fish तंदूरी मसाला इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हल्के हाथ से मिलाएंगे और पंद्रह से बीस मिनट के लिए मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। Fish को बेक करने के लिए हम एक फॉयल लेंगे और उस पर अपने fish के पीसेस को बेक होने के लिए रखेंगे। जब हम fish को ऐसे फॉयल में बेक करेंगे तो fish बहुत ही मॉइस्ट बनेगी और इसके जूसेस भी इंटैक्ट रहेंगे। अब हम इसके ऊपर डालेंगे दो चम्मच मैरिनेशन। ये fish को एक अच्छा सा टेस्ट देंगे और मॉइस्चर भी बरकरार रखेंगे। हमने सारे पीसेस इस पे रख लिए हैं। अब हम एक दूसरा फॉयल लेंगे और इसको अच्छे से कवर कर देंगे। इसको चारों तरफ से अब हम थोड़ा थोड़ा फोल्ड कर देंगे ताकि इसका मॉइस्चर फॉयल से बाहर ना जाए। आज हमने सुरमई fish का इस्तेमाल किया है जो कि एक ऑयली fish है और बहुत ही अच्छा सोर्स है विटामिन ए, डी और ई के लिए। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कि हमारी बॉडी को हेल्दी रखने में बहुत हेल्प करता है और बहुत ज़रूरी भी है।
हमने अवन को एक सौ अस्सी डिग्री पर दस मिनट के लिए प्री हीट कर लिया है। अब हम इसे बेक करेंगे। इसको चारों तरफ से अच्छे से हमने फोल्ड कर लिया, अच्छे से सील कर दिया है। आइए इसको बेक करते हैं। अपने अवन के बीच वाले शेल्फ पर बेकिंग ट्रे में हम अपने इस फॉइल को रखेंगे और अट्ठारह से बीस मिनट तक एक सौ अस्सी डिग्री पर इसे बेक करेंगे। बीस मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं कि हमारा फॉइल कैसे अंदर अच्छे से फूल गया है। इसका मतलब है कि हमारी fish अच्छे से बेक हो गई है। आइए इसको निकाल लेते हैं। फॉइल को खोलने से पहले हम इसे दो तीन मिनट का रेस्ट देंगे। फॉइल को हम बहुत ही आराम से एक साइड से खोलेंगे क्योंकि इसमें बहुत तेज़ भाप निकलेगी। देखिए fish बिल्कुल अच्छे से बेक हो गई है और इसमें हमारा जो लिक्विड हमने मैरिनेशन का डाला था वो भी अच्छे से बरकरार है। fish अच्छे से बेक हो गई है। आइए इसको सर्व करते हैं राइस और स्टीम वेजिटेबल्स के साथ। और जितना भी इसमें हमारा लिक्विड बचा बेक करते हुए वो हम इसके ऊपर से इसको पोर करेंगे। ये एक बहुत ही अच्छा टेस्टी सा ग्रेवी की तरह बन जाता है और बहुत ही स्वाद लगता है खाने में। स्टीम वेजिटेबल्स कैसे बनाएं इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप इसे किसी भी डिप के साथ खा सकते हैं, मेयोनीज के साथ खा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.